नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल ultimate knowledge पर। दोस्तों, अपनी आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे भारत के टॉप फाइव मोटिवेशनल स्पीकर्स के बारे में, जो कि हर दिन अपनी बातों से लाखों लोगों के अंदर जीवन में कुछ करने की एक नई चेतना और ऊर्जा भरते हैं। दोस्तों, वैसे तो ये पांचों स्पीकर अपने आप में काफ़ी कमाल के हैं, लेकिन इसके बावजूद भी अगर आप लोग चाहें तो निजी तौर पर अपने किसी मन पसंदीदा स्पीकर का नाम और उनकी एक स्पेशलिटी को comment बॉक्स में बता सकते हैं। तो आइए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज का अपना वीडियो। नंबर एक, सिमरजीत सिंह। दोस्तों, सिमरजीत सिंह आज अपनी लाइफ में एक युवा वक्ता और सफल कोच माने जाते हैं। दोस्तों, इन्होंने अपने जीवन की शुरुआत होटल उद्योग से की थी, जिसके बाद इन्होंने अमेरिका, दुबई और भारत में काम किया। लेकिन कुछ सालों बाद ही इन्होंने अपने जीवन को एक नई दिशा देने की सोची और इन्होंने वक्ता का काम शुरू कर दिया। दोस्तों, आज ये अपनी लाइफ में एक सक्सेसफुल स्पीकर माने जाते हैं और इन्होंने लगभग सौ से भी ज़्यादा कंपनियों में हज़ार से भी ज़्यादा बार स्पीचेस दे करके वहाँ के कर्मचारियों को मोटिवेट किया है। दोस्तों, इन्होंने अमेरिका और दुबई में भी अपने सेमिनार किए हैं। नंबर दो, डॉक्टर vivek bindra। दोस्तों, डॉक्टर vivek bindra आज भारत में एक फेमस और सबसे सक्सेसफुल motivational speaker के तौर पर जाने जाते हैं। साथ ही साथ ये अपनी लाइफ में एक सक्सेसफुल उद्यमी और बिजनेस कोच के तौर पर भी जाने जाते हैं। दोस्तों, आज दुनिया भर में vivek bindra की पहचान अंतर्राष्ट्रीय स्तर की बन गई है। दोस्तों, इन्होंने अपने जीवन में करोड़ों लोगों को काफ़ी मोटिवेट किया है। ये अपने जीवन में दस किताबें भी लिख चुके हैं जो कि लोगों के लिए काफ़ी यूज़फुल है। दोस्तों, डॉक्टर vivek bindra का यूट्यूब पर एक चैनल भी है जहां पर इनकी केस स्टडी काफ़ी पसंद की जाती है। दोस्तों, आज ये अपनी लाइफ में एक सक्सेसफुल इंसान माने जाते हैं और लाखों लोगों को हर दिन मोटिवेट करते हैं। नंबर तीन, चेतन भगत। दोस्तों, आप में से ज़्यादातर लोग चेतन भगत जी का नाम तो जरूर जानते होंगे। दोस्तों, चेतन भगत अपने अंग्रेजी उपन्यासों के लिए जाने जाते हैं। इनका जन्म बाईस अप्रैल उन्नीस सौ चौहत्तर को हुआ था। दोस्तों, इनकी प्राइमरी शिक्षा सैनिक स्कूल में हुई थी और इन्होंने दिल्ली से इंजीनियरिंग की पढ़ाई पूरी की थी। दोस्तों, ये अपनी लाइफ में युवाओं के बीच बहुत ज़्यादा प्रेरित है। दोस्तों, इन्हें बड़ी-बड़ी कंपनियों से बुलावा आता है जहाँ पर ये जा कर के उन कर्मचारियों को मोटिवेट करते हैं। दोस्तों, इनके उपन्यासों पर फिल्में भी बन चुकी है, जिनमें से थ्री इडियट एक सक्सेसफुल फिल्म मानी जाती है, जिसे आप में से भी बहुत से लोगों ने एक बार तो जरूर देखा होगा। नंबर चार, sandeep maheshwari। दोस्तों, sandeep maheshwari को आप में से अधिकतर लोग अच्छे से जानते ही होंगे और उनकी बातों को भी सुना ही होगा। दोस्तों, इनका जन्म एक मीडियम परिवार में हुआ था और इन्होंने भी अपने शुरुआती दौर में बहुत सी दिक्कत और परेशानियों का सामना किया था। दोस्तों, इन्होंने कई सारे कारोबार भी शुरू किए थे, लेकिन ज़्यादातर कारोबारों में पूरी तरह से विफल रहे थे। जिसके बाद इन्होंने एक वेबसाइट की स्थापना की जिसका नाम इमेज बाजार था, जो कि भारतीय वस्तु और लोगों के चित्रों को सहेज करके रखती थी। जिसके बाद इन्होंने लोगों की मदद करने का निश्चय किया और ये लोगों को लाइफ में कुछ करने के लिए प्रेरित भी करते थे और ऐसे करके आज ये अपनी लाइफ में एक सक्सेसफुल motivational speaker माने जाते हैं और लाखों लोगों को लाइफ में कुछ करने के लिए प्रेरित करते रहते हैं। दोस्तों, इनका कहना है कि अगर आप लोग एक बार अपने काम की शुरुआत करते हैं तो आप लोग अपने काम में 100% सफल होंगे। हाँ, ये अलग बात है कि आप लोगों को रास्ते में थोड़ी बहुत उतार चढ़ाव और दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा, लेकिन अगर आप लोग एक बार किसी काम की शुरुआत कर देते हैं तो आप लोग उसमें सफल जरूर हो जाते हैं। नंबर पाँच, डॉक्टर दीपक चोपड़ा। दोस्तों, दिल्ली के रहने वाले डॉक्टर दीपक चोपड़ा बतौर डॉक्टर अमेरिका में भी काम कर चुके हैं। दोस्तों, डॉक्टरी में काम करते करते इनका रुझान एकदम से आध्यात्म की ओर हुआ। इन्होंने कुछ समय अपना जीवन आध्यात्म में गुजारा, जिसके बाद इन्होंने डॉक्टरी के प्रोफेशन को पूरी तरह से बंद कर दिया और आज ये अपने जीवन में एक सक्सेसफुल motivational speaker माने जाते हैं। दोस्तों, आप लोगों को जानकर के विश्वास नहीं होगा, लेकिन ये पूरी तरह से सच है कि माइकल जैक्सन भी इनसे बहुत ज़्यादा प्रभावित थे। इस ओपरा विनफ्रे के साथ हॉलीवुड की कई ऐसी जानी मानी हस्तियां हैं जो कि इनके विचारों से बहुत ज़्यादा आकर्षित हुई। दोस्तों, इन्होंने अपने जीवन में कई किताबें भी लिखी हैं जिनके विचारों से लोग बहुत ज़्यादा प्रभावित हुए हैं।